नमस्कार, आप देख रहे हैं एचडी न्यूज और मैं हूं आप सभी के साथ शिवांगी अग्रवाल। नए साल में राजधानी के पार्कों में घूमना अब महंगा हो जाएगा। जी हां, 1 जनवरी से अब पार्कों में घूमने के लिए लोगों को ज़्यादा पैसे देने होंगे। जी हां, 1 जनवरी से पार्कों के में अब नई दरें लागू होंगी। इसके लिए राष्ट्र संत निर्धारण समिति ने भी अपनी सहमति दे दी है। अब Patna के 5 पार्कों में 1 जनवरी से नई दरें लागू होंगी, जिसके तहत अब लोगों को ज़्यादा पैसा यानी कि दुगना पैसा खर्च करना होगा। राजधानी के कुल 5 पार्कों की टिकट के दाम दोगुने हो जाएंगे। पिछले कई दिनों से इसकी तैयारी चल रही थी। Patna के कंकड़बाग स्थित शिवाजी पार्क, जोगीपुर स्थित अमृत योजना पार्क, शहीद वीर कुंवर सिंह आज़ादी पार्क के शुल्क में बदलाव किया गया है। यहाँ मॉर्निंग पास के लिए निर्धारित प्रवेश शुल्क में भी बदलाव किए गए हैं। साथ ही साथ पार्क के अंदर नई सुविधाओं के लिए नई दरें भी लागू की गई हैं। पटना पार्क प्रमंडल के डीएफओ शीशकांत के मुताबिक इन दरों को राष्ट्रीय शुल्क निर्धारण समिति ने अप्रूव किया है। शहीद वीर कुंवर सिंह पार्क में अब मॉर्निंग वॉकर को प्रतिदिन 5 रुपये देने होंगे। मासिक शुल्क 100, तिमाही 250 रुपये, अर्धवार्षिक शुल्क 500 और वार्षिक शुल्क 1000 देना होगा। इसी तरह अमृत योजना पार्क में 1 जनवरी को प्रवेश के लिए 20 रुपये देने होंगे। बच्चों के लिए 1 जनवरी का प्रवेश शुल्क 10 रुपये होगा। इस पार्क में मासिक 200, त्रैमासिक पास के लिए 400, अर्धवार्षिकों के लिए 600 और वार्षिक पास के लिए 1000 देने होंगे। तो अगर आपको भी नए साल में पार्क जाना पसंद है तो आपको अपनी जेब थोड़ी ज़्यादा ढीली करनी पड़ेगी। फिलहाल के लिए इतना ही। ऐसी तमाम खबरों के लिए बने रहे एचडी न्यूज़ के साथ और हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही अगर आप ये वीडियो हमारे Facebook पेज पे देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। साथ ही हमारे Facebook पेज को लाइक एंड फॉलो करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।